अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. इस वीडियो में आपको मैं जो Overseas Central के अलावा जिन ब्लॉक्स की Balloting होनी है, जिन डिस्ट्रिक्ट्स की, उसके हवाले से बताने की कोशिश करूँगा। जो सबसे ज़्यादा कॉमनली पूछे जाने वाला सवाल है वो ये है कि एग्जेक्टिव डिस्ट्रिक्ट की Balloting कब से होगी, नंबर टू के विलास की Balloting कब होगी, एंड नंबर थ्री के हारमनी पार्क ईस्ट, जिसके लिए सोसाइटी के मेम्बरान ने 45% अमाउंट अपने प्रिंसिपल प्लॉट की पे की, उन मेम्बरान की जो Balloting है वो कब होगी। अब सोसाइटी ने जो नोटिस निकाला था इन द नवंबर, उसमें सॉरी लास्ट मंथ जो नोटिस निकाला था Balloting के हवाले से, जो बताया गया था कि इवेंट पे, उसमें ये बताया गया था कि जो capital smart city overseas central block है उसकी फरवरी में Balloting होगी, ओवरसीज़ ईस्ट हारमनी पार्क उसकी भी फरवरी में Balloting होगी, और थर्ड नंबर पे जो विलाज हैं, जो पाँच मरला, दस मरला और एक कनाल के विलाज हैं तीन स्टाइल के, आ, उन विलाज के जो Balloting है यानी एलोकेशन है प्लॉट की, प्लॉट सॉरी विलाज की प्रॉपर लोकेशन है, वो मेम्बरान को कब तक अलॉट होगी। तो ये तीनों बातें तो होगी, फरवरी में इनकी Balloting होगी। बट आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि Overseas Central के बाद जो ओवर Executive Block है उसकी Balloting कब से होगी। अब Executive Block के मुख्तलिफ सवाल हैं। अब पहला सवाल सबसे पूछा जाने वाला ये होता है कि Executive Block में जिन मेम्बरान ने शुरू में प्लॉट लिए, यानी 2017 या 2017 के बाद जो प्लॉट लिए, तब Executive Block एग्जिस्ट नहीं करता था डेफिनेटली, तब एक ही ब्लॉक था, उसका नाम था जनरल ब्लॉक, और जनरल ब्लॉक के मेम्बरान को ये ऑफर दी गई थी कि वो 20% पे करने के बाद सिर्फ 2019 तक एक इंस्टॉलमेंट पे कर दें, यानी दो सालों में सिर्फ एक इंस्टॉलमेंट पे कर दें तो अपने प्लॉट की वो लोकेशन जो है Executive Block में मूव करवा सकते हैं। बहुत सारे मेम्बरान जो जनरल ब्लॉक में थे, तकरीबन 70-80% मेम्बरान ने अपने प्लॉट की एलोकेशन Executive Block में करवा ली और उनको प्रॉपर मैप पे जिनकी Balloting हो चुकी है उनको लोकेशन अलॉट। बाद में लेटर स्टेज पे 50% रूल था कि वो 50% पूरा करें और जो एग्जेक्टिव डिस्ट्रिक्ट वन का मैप है उस पर अपनी लोकेशंस एलोकेट करवा लें। बहुत सारे मेम्बरान ने इस ऑफर से फ़ायदा उठाया और इसमें अपनी लोकेशंस को एलोकेट करवा लिया। अब आते हैं वो जो 10 या 15 या 20% जो लेफ्ट ओवर मेंबर्स हैं, नंबर वन। नंबर टू, जो जिन मेम्बरान ने 2019 के बाद बुकिंग की। अब जो पहले बुकिंग थी, पहली बुकिंग थी पाँच मरला की सत्रह लाख रुपए की, दूसरी बुकिंग थी अठारह लाख रुपए की, तीसरी बुकिंग थी उन्नीस लाख पचास हज़ार रुपये की और चौथी बुकिंग थी चौबीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये की। अब जिन मेम्बरान ने उन्नीस पचास तक बुकिंग करवा ली थी उनको तो डेफिनेटली या तो लोकेशन मिल गई या उन्होंने पहले प्लॉट लेट से अपना एग्जेक्टिव में कन्वर्ट नहीं करवाया तो उनकी लोकेशन उनको एज it is उनकी फाइल्स हैं उनको लोकेशन नहीं मिली। अब जो लेफ्ट ओवर पंद्रह से बीस परसेंट मेम्बरान है उनको लोकेशन कहाँ पे मिलेगी? अब जो लेफ्ट ओवर पंद्रह से बीस परसेंट मेम्बरान है, जो मेम्बरान ने 2019 के बाद बुकिंग की है, उनकी लोकेशन के लिए फरवरी में उसका नोटिस होपफुली निकल आएगा और उसकी जो लोकेशन की सिलेक्शन है, जिन मेम्बरान ने ज़ाहिर सी बात है फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट अप फ्रंट दे के प्लॉट्स बुक किए, वो मोस्ट प्रोबेबली अप्रैल में आ जाएगा और उनकी Balloting जो है वो फर्स्ट वीक ऑफ मई 2022 में हो जाएगी। अब मई ट्वेंटी टू में Balloting जब होती है तो जिन मेम्बरान ने शुरू से यानी कि अपनी ब्लॉक फाइल्स हैं, अगर उनके आप तीन चार तरह के मेम्बरान आते हैं। नंबर वन के वो मेम्बरान हैं जिनकी फ़ाइल्स ब्लॉक हैं, तो उन मेम्बरान के लिए रूल्स एंड पॉलिसी ये है, जैसे Overseas Central की थी कि वो फोर्थ ऑफ दिसंबर 2021 तक अपनी सारी इंस्टॉलमेंट्स क्लियर करें और अपनी लोकेशंस एलोकेट करवा लें, यानी कि उनको नाम Balloting के लिए उनको एक्नॉलेजमेंट रिसीट्स मिल जाएंगी और उनका नाम Balloting में आ जाएगा। एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट के हवाले से जो पॉलिसी है, ये मेरी राय है, I am not sure, ये कंपलसरी नहीं है, आ, मेरी अपनी ज़ाती राय है। मेरा ख्याल है कि सोसाइटी उनकी मार्च तक की पॉलिसी रखेगी, मार्च 2022 तक अगर वो अपनी इंस्टॉलमेंट्स क्लियर कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ भी दो महीने गैप है, फरवरी में Balloting है, तो सोसाइटी ने दो महीने पहले यानी कि फोर्थ दिसंबर तक का टाइम रखा है, तो उसमें उस केस में अगर मई में Balloting होती है तो मेरा ख्याल है कि मार्च के फर्स्ट वीक तक टाइम रखा जाएगा कि अगर वो अपनी इंस्टॉलमेंट्स क्लियर कर लेते हैं तो वो Balloting में शामिल हो जाएंगे। अब Balloting में आने के बाद अब आते हैं तीन चार तरह के मेंबर्स जिनकी Balloting होगी। नंबर वन मेंबर्स वो वाले हैं कि जिनकी मेम्बरान की Balloting को जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी Balloting में, वो ख्वाह रेजिडेंशियल प्लॉट हों ख्वाह वो कमर्शियल प्लॉट्स हों। वो मेम्बरान कौन से होंगे? जिन मेम्बरान ने ट्वेंटी परसेंट बुकिंग करवाई अपने प्लॉट्स की, ट्वेंटी परसेंट से सॉरी फोर्टी परसेंट से बुकिंग करवाई प्लॉट की या फिफ्टी परसेंट से। अब बहुत सारे मेम्बरान ऐसे हैं जो फिफ्टी परसेंट से बुकिंग करवाते हैं, अपना फाइव परसेंट डिस्काउंट अवेल करते हैं और रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट अपने टाइम फ्रेम के हिसाब से पे करते रहते हैं। मेरे बहुत सारे क्लाइंट्स ऐसे हैं, I want I don't name any clients in this video, but बहुत सारे क्लाइंट्स ऐसे हैं जिन्होंने ये वाली ऑफर अवेल की और अपनी इस ऑफर को लेके आगे उन्होंने अपनी प्लॉट्स की लोकेशन चूजिंग जिनकी एक्नॉलेजमेंट रिसीट हैं वो निकल आई हैं। Overseas Central की बात कर रहा हूँ। Executive Block के लिए भी सेम पॉलिसी होगी। Executive Block में भी जो मेम्बरान हैं जो 40 परसेंट या 50 परसेंट अपफ्रंट दे चुके हैं उनको सोसाइटी लोकेशन चूजिंग की प्रेफरेंस देगी, सब्जेक्ट टू कि वो अपनी जो ड्यू इंस्टॉलमेंट्स हैं मोस्ट प्रोबेबली मार्च 2022 तक वो क्लियर कर देते हैं, तो उनको भी लोकेशन चूजिंग की जो ऑफर है वो मिलेगी। सेकंड नंबर पे वो मेम्बरान आते हैं कि जिन मेम्बरान ने अपनी सारी इंस्टॉलमेंट 2017 या 18 ऑनवर्ड्स अब तक मार्च 2022 तक सारी क्लियर करेंगे, तो उन मेम्बरान को भी Balloting में शामिल होने का मौका मिलेगा, लेकिन लोकेशन चूजिंग का मौका जो है उनको नहीं दिया जाएगा। थर्ड आते हैं वो वाले मेम्बरान जिन्होंने April, I think the date was I think thirteenth April fifth thirteenth April से लेके इलेवेंथ मई तक जिन्होंने कोविड पीरियड के दौरान कोविड पीरियड के दौरान अपनी ट्वेंटी परसेंट से बुकिंग करवाई, उन मेम्बरान को लोकेशन चूजिंग का ऑप्शन मिलेगा। ख्वाह वो ओवरसीज़ ब्लॉक के हों, ख्वाह वो Executive Block के हों, ख्वाह उन्होंने विला बुक कराया हो, ख्वाह कमर्शियल प्लॉट बुक करवाया हो। सोसाइटी का जो ऑफिशियल लेटर है सोसाइटी की वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं capital smart city Covid policy, आपको थर्ड नंबर पर smart city की वेबसाइट पर जो लिंक मिल जाएगा आप उसको क्लिक करेंगे तो आपने स्क्रॉल डाउन करना है, आपने जाके फोर्थ ऑफ अप्रैल 2020 का एक नोटिस देखना है जिसमें पहला लेटर smart city की तरफ से आउट किया गया है, जिसमें कहा गया है कि जो मेम्बरान कोविड पीरियड के दौरान यानी फोर्थ अप्रैल से लेके इलेवेंथ मई तक ये पॉलिसी अवेल करते हैं कि जो पहले पॉलिसी थी 40 परसेंट की, वो 20 परसेंट पर कन्वर्ट कर दी गई है। अगर वो 20 परसेंट से बुकिंग करवाते हैं तो अपने प्लॉट्स की लोकेशन चूजिंग में जा सकते हैं। और लोकेशन चूजिंग का सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिलता है कि आपको आपकी मर्ज़ी का प्लॉट अलॉट होता है। एक होता है, अब बहुत सारे मेम्बरान ऐसे हैं जिनको जहाँ भी प्लॉट मिल जाए उनको दे आर नॉट कंसर्न कि उनके प्लॉट कहाँ पे हैं, लाइक they are not bothered. एक तरह के मेम्बरान ये होते हैं, दूसरी तरह के वो मेंबर्स होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है लोकेशन की चूजिंग से और पढ़ना भी चाहिए। To be honest, there are three things in real estate which really matters. Number one is location, number two location, and number three location. So in my personal preference, अगर आप प्लॉट ले रहे हैं तो you should choose the location, क्योंकि आपकी मर्ज़ी की लोकेशन अगर मिल रही है, लेट्स से आप कॉर्नर प्लॉट में इंटरेस्टेड हैं, वो इसलिए अच्छा है कॉर्नर कि टू साइड ओपन प्लॉट है, वेंटिलेटेड प्लॉट है, आपको किसी किस्म की वो छोटा घर है बड़ा घर है आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, घर में हमेशा आपकी वेंटिलेशन बहुत अच्छी रहेगी। टेन परसेंट एक्स्ट्रा पे करने पड़ेगा, डजेंट मैटर, लेकिन कल को रीसेल में वो प्लॉट आएगा तो उस प्लॉट की वैल्यू में उतना ही इजाफा होगा। नंबर टू पे आता है जी पार्क फेसिंग। वेंटिलेशन के लिए बहुत अच्छा है, घर के सामने पार्क हो तो इन द इवनिंग आप वॉक कर सकते हैं और आपके घर के सामने एक अच्छी सीनिक व्यू आता है। नंबर थ्री इसके मेन रोड, कुछ मेम्बरान चाहते हैं कि उनके प्लॉट्स मेन रोड पे हों, उनके घर मेन रोड पे हों, तो वो भी चूजिंग कर सकते हैं। इन एनी केस ए और बी आप किसी भी ऑप्शन पे जाएं, आपके पास ऑप्शन लोकेशन चूजिंग का रहता है जो बहुत ही फिजिबल ऑप्शन है। तो जिन मेम्बरान ने पहले नंबर मेम्बरान वो वाले मैं रिपीट कर देता हूँ जिन्होंने फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट से बुकिंग करवाई और अपनी लोकेशन चूजिंग में गए। नंबर टू, अपनी सारी इंस्टॉलमेंट अप टिल मार्च 2022 जो भी सोसाइटी पॉलिसी निकालेगी क्लियर करते हैं। नंबर टू, जो 20 परसेंट पे जिन्होंने कोविड पीरियड के दौरान from fourth of May till eleven sorry fourth of April till eleventh of May, मैं नोटिस का वेबसाइट पर जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि आप साइट स्मार्ट सिटी की वेबसाइट पर जाके ऑफिशियली ये नोटिस फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर ये नोटिस अवेलेबल है। इस टाइम फ्रेम में बुकिंग करवाई वो अपने प्लॉट्स की लोकेशन चूजिंग कर सकते हैं। अब आते हैं थर्ड नंबर के मेम्बरान जिन्होंने 2018 या 17 में बुकिंग करवाई, अपने प्लॉट्स की इंस्टॉलमेंट्स रेगुलर पे करते रहे, वो जनरल बैलेटिंग में जाएंगे। लेकिन हाँ, एक अच्छी बात यह है कि सोसाइटी ने जैसे सेंट्रल के लिए एक ऑफर रखी थी कि जो मेम्बरान अठारह के मेम्बरान हैं, 2018 में बाय किया सोसाइटी में, जब सोसाइटी को as such they were the first one to trust the society, even though ज़मीन पे कुछ एग्जिस्ट नहीं करता था, but they were the very pioneers people कि जिन्होंने वहाँ जाके इन्वेस्ट किया, so they deserve this appreciation कि वो अपनी मर्ज़ी की लोकेशन चूज़ कर सकें। सेकंड नंबर पे वाले मेम्बरान जिन्होंने 2018 के बाद से अपनी इंस्टॉलमेंट्स अपडेट रखी, उनको शुरू के ब्लॉक्स में बैलेट किया जाएगा, यानी कि शुरू के जो ब्लॉक्स होंगे उनके प्लॉट की एलोकेशन वहाँ पर आएगी। थर्ड नंबर पे आते हैं वो वाले मेम्बरान जिन्होंने प्लॉट तो बुक किया लेकिन अपनी इंस्टॉलमेंट्स अपडेट नहीं रखी, उन मेम्बरान को फिर भी सोसाइटी ऑफर दे रही है कि आप अपनी ड्यूज़ क्लियर करें और बैलेटिंग में आ जाएं। अब आते हैं 2019 और 2020 वाले मेम्बरान जिन्होंने बाद में बुकिंग करवाई, तो सोसाइटी उनकी आप मेरा ख्याल है कि 50 से 60 या 70 परसेंट जितनी भी इंस्टॉलमेंट आपकी ड्यू बनती हैं अप टिल that date आप वो इंस्टॉलमेंट्स क्लियर करें और बैलेटिंग में आ जाएँ। जब बैलेटिंग में आएंगे तो अभी आपके पास एक फ़ाइल है, फ़ाइल जो है वो उसका फ़ाइल का लफ्ज़ी मतलब ये होता है कि आपके पास एक एम एस नंबर है।
That's it. M S number ये कि जी मेंबरशिप नंबर, क्या आप स्मार्ट सिटी के मेंबर हैं, आपके पास एक पेपर है जिस पे लिखा हुआ है स्मार्ट सिटी के आप मेंबर हैं, आप F D H I slash one two three four five slash twenty twenty one या R O R O five M या आर ओ टेन एम या R O residential plot ten M ten मरला, फाइव मरला और आर ओ वन के। इसके अलावा आपके पास कोई प्रॉपर्टी ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट नहीं करती। तो बैलेटिंग में जो भी जिन मेम्बरान को मौका मिल रहा है, मैं इंसिस्ट करूंगा आप लोगों को कि आप बैलेटिंग में लाजमी शामिल हों।